ध्यान रखने योग्य बहुत ज़रूरी बातें। केवल महिलाएँ अपना कीमती समय निकालकर अवश्य पढ़ें। नंबर एक, जिन औरतों के चेहरे पर छोटे छोटे तिल की समस्या है तो इसके लिए फूल गोभी का रस निकालकर तिल वाली जगह पर हल्के हाथों से मसाज करें। इससे धीरे धीरे तिल खत्म हो जाएँगे। नंबर दो, सेब खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए। ऐसा करने से गले का कैंसर हो सकता है। नंबर तीन, यदि आपके पूरे शरीर में दर्द या थकान है तो इसके लिए सरसों के तेल या नारियल के तेल से शरीर की मसाज करें। मसाज करने से मांसपेशियों को बहुत आराम मिलेगा। नंबर चार, खाना बनाने के बाद खाली चूल्हे पर तवा ना रखें। गैस बंद करने के बाद तवा कभी भी उसके ऊपर ना छोड़ें। नंबर पाँच, कई औरतों की आदत होती है कि शाम का खाना बनाने के बाद वो तवे को धोती नहीं है। आपका ऐसा करना अन्न को अपमानित करने के समान माना जाता है। शाम का खाना बनाने के बाद तवे को हमेशा धोकर और सुखाकर ही रखना चाहिए। नंबर छः, यदि आप छोटे बच्चों को रोज़ाना एक केला खिलाते हैं तो इससे बच्चों की हड्डियाँ मजबूत रहेंगी और फ्यूचर में बच्चों की हड्डियों से संबंधित बीमारी नहीं होगी। नंबर सात, जो औरतें रात को सोने से पहले पाँच मिनट तक अपने पैरों के तलवे पर सरसों के तेल की मालिश करती हैं तो इससे उनको कोई बड़ी बीमारी नहीं होगी। साथ ही आँखों की रोशनी तेज होती है और दिमाग को ताकत मिलती है और रात को मालिश करने से नींद भी अच्छी आती है। नंबर आठ, जो लोग सोने से पहले मुँह नहीं धोते वो बहुत ही जल्दी बूढ़े हो जाते हैं, क्योंकि रात को सोते वक्त हमारा चेहरा साफ न होने के कारण झुर्रियाँ जल्दी पड़ने लगते हैं, जिसकी वजह से चेहरा खराब होने लगता है। इसलिए रात को अपना चेहरा गुनगुने पानी या कच्चे दूध से साफ करके जरूर सोया करें। नंबर नौ, कभी भी उल्टा मुंह करके ना सोएं, क्योंकि उल्टा सोने से सीधा दिल को नुकसान पहुंचता है और इससे खाना भी अच्छे से नहीं पच पाता है। नंबर दस, कई बार ऐसा सुना है कि रात को मोजा पहनकर सोना चाहिए, लेकिन रात को मोजा पहनकर सोने से हमारे शरीर में खून की कमी हो जाती है और नज़र कमज़ोर होने लगती है। हमेशा रात को सोते समय अपने पैरों को खुला छोड़कर ही सोना चाहिए। कुछ भी ऐसा नहीं पहनना चाहिए जिससे पैरों में गर्मी पैदा हो। नंबर ग्यारह, फिटकरी के ऊपर अंडे की सफ़ेदी लगाकर मुंह पर मसलने से झुर्रियाँ खत्म हो जाती हैं। नंबर बारह, गोभी पकाते समय अगर उसमें रोटी का एक छोटा सा टुकड़ा डाल दिया जाए तो घर में गोभी की स्मेल नहीं आएगी। नंबर तेरह, रोज़ाना रात को सोने से पहले एक गिलास पानी में 10-12 किशमिश डालकर रख दें। अगली सुबह खाली पेट किशमिश का पानी पिएँ और इसके साथ ही किशमिश को चबाकर खा लें। रोज़ाना इसके सेवन से लीवर नेचुरल तरीके से साफ हो जाता है। साथ ही शरीर में मौजूद एक्स्ट्रा फैट बनना बंद हो जाता है और शरीर में खून की कमी भी दूर होती है। नंबर चौदह, जिन लोगों को बवासीर की समस्या है वो गुड़ वाला शरबत पिया करें, इससे बवासीर की समस्या दूर हो जाती है। नंबर पंद्रह, रात के समय चार बादाम खाकर सोने से चेहरे की स्किन चमकदार और साफ रहती है। नंबर सोलह, जोड़ों के दर्द को रोकने के लिए नीम के पत्तों के तेल की मालिश करें। नंबर सत्रह, दांत दर्द से परेशान हैं तो दांत के नीचे लौंग रख लें, इससे दांत दर्द ठीक हो जाता है। नंबर अट्ठारह, हाथों पर जैतून का तेल लगाने से हाथ नरम और मुलायम बने रहते हैं। नंबर उन्नीस, चालीस की उम्र के बाद महिलाओं की स्किन अपनी नेचुरल नमी खोने लगती है। इसके लिए रोज़ाना मुंह धोने या नहाने के बाद अपने चेहरे को मॉइस्चराइज करना ना भूलें। ऐसा करने से आपकी स्किन लंबे समय तक जवान नजर आएगी। नंबर बीस, अगर आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो चने और किशमिश को एक साथ खाना शुरू कर दें। इनमें अधिक मात्रा में फाइबर होता है जो लंबे समय तक वजन को कंट्रोल करता है और शरीर को ताकतवर बनाता है। नंबर इक्कीस, अगर कपड़ों पर लिपस्टिक का दाग लग जाए तो दाग वाली जगह पर कोलगेट लगाकर कपड़े को रगड़ने से जल्दी ही दाग हट जाता है। नंबर बाईस, जिन महिलाओं में यूरिन इन्फेक्शन, खून की कमी, पैरों में सूजन, पेट संबंधी समस्याएं होती हैं तो वो धनिया के लड्डू बनाकर खाएं। इससे स्वास्थ्य को बहुत ही फायदा मिलता है। नंबर तेईस, यदि गर्भवती महिला रोज नारियल को मिश्री के साथ खाए तो इससे बच्चा सुंदर और गोरा होता है। नंबर चौबीस, मूली के पत्तों का काढ़ा बनाकर पीने से पेट के कीड़े खत्म हो जाते हैं। नंबर चौबीस, दस्त की समस्या होने पर दूध या दूध से बनी चीज़ों का सेवन ना करें। नंबर छब्बीस, खाली पेट अजवाइन का पानी पीने से पेट की चर्बी धीरे-धीरे पिघलने लगती है। नंबर सत्ताईस, खांसी की समस्या है तो अदरक के रस में शहद मिलाकर पीने से खांसी में आराम मिलता है।
नंबर 28, पुदीना, अदरक और अनार के दानों को मिलाकर कूटकर उसकी चटनी बना लें और दोपहर के खाने के साथ सेवन करें। इससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल और शुगर की बीमारी नहीं होगी। वीडियो में बताई गई जानकारी सामान्य जानकारी पर आधारित है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पर अपने डॉक्टर से सलाह लेकर यह नियम अपनाएं। Thanks for watching.